जय श्री राधाकृष्ण भगवान जी की जय। श्रीमद् भागवत महापुराण की Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद् भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के आठवें अध्याय की कथा का अंतिम भाग। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय। बोल श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। पिछले अध्याय की कथा में आपने सुना था कि किस प्रकार भगवान श्री कृष्ण सब गोपियों के घर में जाकर माखन की चोरी करते हैं। अब उससे आगे की कथा। श्री शुकदेव जी महाराज राजा परीक्षित से कहने लगे हैं, हे राजन, जब सब गोपियों ने यशोदा मैया से श्री कृष्ण की शिकायत की है, उस समय श्री कृष्ण ने अपने आप को चोर नहीं माना और कहा कि सब ग्वाल बाल माखन चोरी करते होंगे या गोपियां झूठ बोलती होंगी, मैंने कभी इन गोपियों के घर को देखा ही नहीं। वैसे तो सब गोपियां ठाकुर जी के दर्शन के लिए यशोदा मैया के घर जाती हैं, लेकिन वो झूठा बहाना लेकर जाती हैं। वैसे तो सब गोपियों के मन में यही इच्छा होती है कि ठाकुर जी हमारे घर आएं और हमारे घर का दूध, दही और माखन ये भोग लगाएं। आज सब गोपियां वापस गई हैं। समय बीतता गया, लेकिन कन्हैया ने, माखन चोर कृष्ण कन्हैया ने गोपियों के घर का गोरस चुराना नहीं छोड़ा। तब सब गोपियों ने मिलकर ये निश्चय किया है कि एक दिन माखन चोर मनमोहन को गोरस सहित पकड़कर यशोदा मैया के पास ले जाएं। एक दिन जब श्री कृष्ण कन्हैया लाल जी कई ग्वाल बाल मित्रों के साथ किसी ब्रज की गोपी के घर में घुसकर माखन आदि चुरा कर खा रहे थे, उस समय सब गोपियों ने मिलकर उन्हें पकड़ लिया है। अन्य सब ग्वाल बाल तो भाग गए, केवल मनमोहन नंद कुमार ही वहां पर रह गए हैं। आज ठाकुर जी सब गोपियों की पकड़ में आ गए हैं। मन में आज श्री कृष्ण कन्हैया लाल सोचने लगे हैं कि अब तो आज गोपियों ने पकड़ ही लिया, अब तो यशोदा मैया बड़ा डांटेगी, अब तो मेरी चोरी पकड़ी जाएगी। आज ठाकुर जी मन में ये भाव रखकर सोच रहे हैं कि किस तरह से अपना बचाव किया जाए। और उधर सब ग्वाल बाल मिलकर सोच रहे हैं कि आज कन्हैया पकड़ा गया है, यशोदा मैया उससे खूब डांटेंगी। लेकिन उन्हें ये मालूम नहीं है कि श्री कृष्ण कन्हैया लाल के मन में न जाने उस समय क्या चल रहा है। तो इधर सब गोपियों ने मिलकर ठाकुर जी को जब पकड़ लिया तो सब मिलकर आपस में कहने लगी हैं कि आज तो यशोदा मैया को माखन चोर का दर्शन करवाकर ही रहेंगी। उस समय सब गोपियां कृष्ण कन्हैया लाल जी को साथ लेकर यशोदा के पास चली। तो आज मार्ग में ही ठाकुर जी ने ऐसी सुंदर लीला की है, कितनी प्यारी लीला की है, कैसा सुंदर खेल आज किया है कि जो गोपी उनका हाथ पकड़े चल रही थी उसके हाथ में उसी के देवर को इशारे से बुलाकर उसका हाथ पकड़ा दिया और उसके मुंह पर दही के हाथ पहुंचकर आज कृष्ण कन्हैया लाल वहां से भाग निकले हैं। लंबे घूंघट में उस गोपी को उस भेद का कोई पता नहीं चला, ठाकुर जी की लीला को वो नहीं समझ सकी है। जब वह अन्य ब्रजबालाओं के साथ यशोदा जी के पास जाकर ये कहने लगी कि हे यशोदा, तुम्हारे लाला के कारण गोकुल में गोरस नहीं बचता है। ये प्रतिदिन हमारे दही, दूध, माखन आदि को चुरा कर खा जाते हैं और जब इन्हें कोई पकड़ता है तो ये बहाना बना देते हैं कि इसने जबरदस्ती मेरे मुख से माखन लगा दिया है। ये प्रत्येक गोपी के घर में जाकर गाली देते हैं और दूध दही के बर्तनों को तोड़ फोड़ डालते हैं। जब हम लोग उल्हाना देने के लिए तुम्हारे पास आती हैं तो हे यशोदा, तुम भी हमें झूठा ठहरा देती हो। अतः आज हम तुम्हारे लाला को माखन चुरा कर खाते समय ही पकड़कर लेकर आई हैं। अब तुम जो चाहो सो करो। आज सब गोपियां कृष्ण कन्हैया लाल को यशोदा मैया जी के पास लेकर आई हैं, लेकिन उन्हें ये मालूम नहीं है कि ठाकुर जी ने तो अपनी लीला दिखा दी है। सब गोपियां ये सोच रही हैं कि आज श्री कृष्ण को डांट पड़ेगी, यशोदा मैया को सत्य का पता चलेगा, लेकिन जो ठाकुर जी चाहते हैं वो तो वो कर ही लेते हैं। ठाकुर जी ने अपनी लीला का चक्र चला दिया है। ठाकुर जी किसी के बंधन में आते ही नहीं हैं। त्रिलोकी भर को अपनी माया से नचाने वाले ठाकुर जी भला गोपियों के हाथ में कहाँ आने वाले हैं। इधर जब गोपियों ने यशोदा मैया से कहा है कि तुम अपने लाला को अब दंड दो, तो यशोदा मैया ने सब गोपियों की ऐसी बात सुनकर कहा है, अरे सखी, मेरा मनमोहन कहाँ है? तुम अपने चोर का मुख तो देखो, तब तुम्हें स्वयं पता चल जाएगा कि तुम कहाँ की सच्ची हो। मेरा लाला तो कल से घर के बाहर निकला ही नहीं है। यशोदा मैया के ऐसे वचन सुनकर जब उस गोपी ने अपने चोर का मुख देखा तो श्री कृष्ण की जगह अपने देवर को देखकर वह लाज के मारे गड़ गई हैं और गोपी ने तत्काल हाथ छोड़ दिया और मन ही मन लज्जित होकर कन्हैया की चतुराई समझकर आज वो गोपी हंसने लगी हैं। सब गोपियां आज हंसने लगी हैं। उस समय यशोदा जी ने सब गोपियों से कहा है, हे गोपियों, तुम झूठा दोष लगाती हो। मेरा कन्हैया अभी केवल छह वर्ष का है, अतः वह चोरी करने योग्य नहीं है।
आज श्री कृष्ण ने सब गोपियों को झूठा बना दिया है, अपनी लीला का ऐसा खेल दिखाया है, अपनी ऐसी लीला दिखाई है कि सब गोपियां आज झूठी पड़ गई हैं। जब सब गोपियां अपने घर की ओर गई हैं, उस समय यशोदा मैया ने मन ही मन सोचा है कि कुछ न कुछ तो बात जरूर है, कन्हैया ने कुछ तो किया होगा, अन्यथा ये सब गोपियां ऐसे हमारे घर नहीं आती। उस समय यशोदा मैया ने श्री कृष्ण से कहा है, हे कन्हैया, मेरे घर में सब प्रकार की मेवा मिठाई, माखन मिश्री, दूध दही भरा पड़ा है, फिर तू उसे तो खाता नहीं और दूसरी गोपियों के घर में चोरी करता है, यह बात कुछ अच्छी नहीं है। अरे माखन की चोरी छोड़ सांवरे, मैं समझाऊं तोय, नौ लख गैया नंद बाबा घर, नित नयो माखन होए। अरे माखन की चोरी छोड़ सांवरे, मैं समझाऊं तोय। बड़े घरन की राज दुलारी, नाम धरेंगी तोय। अरे माखन की चोरी छोड़ सांवरे, मैं समझाऊं तोय। आज यशोदा मैया श्री कृष्ण जी से कहने लगी हैं कि हे पुत्र, राधा रानी भी तुझे चोर कहकर पुकारेंगी, इसलिए माखन की चोरी छोड़ दे। तू समझता क्यों नहीं है? सब गोपियां बार बार उल्हाना लेकर आती हैं, इसलिए तुम्हें बारंबार कहती हूँ कि माखन की चोरी छोड़ दे। अब यशोदा मैया को कौन समझाए कि सब गोपियां मन ही मन ठाकुर जी से प्रार्थना करती हैं, भगवान से प्रार्थना करती हैं कि हे प्रभु, आप हमारे घर में आकर माखन मिश्री का भोग लगाएं। सब गोपियां भगवान से प्रार्थना करती हैं, तभी तो श्री श्याम सुंदर श्री कृष्ण कन्हैया लाल सब गोपियों के घर में जाते हैं। भगवान किसी की पुकार को अनसुना कर दे, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता है। जो प्रेम से ठाकुर जी को बुलाता है, ठाकुर जी उसके घर किसी न किसी तरह से पहुंच ही जाते हैं। लेकिन यशोदा मैया को इस बात का ज्ञान नहीं है। इसके पश्चात की कथा का वर्णन करते हुए आज श्री शुकदेव जी महाराज राजा परीक्षित से कहने लगे हैं कि हे राजन, उस समय जब यशोदा मैया ने श्री कृष्ण जी से माखन की चोरी को छोड़ने के लिए कहा तो श्री कृष्ण तुतलाते हुए मधुर स्वर में इस प्रकार कहने लगे हैं कि हे मैया, माखन की चोरी तो नहीं छूट सकती, चाहे कुछ हो जाए माखन चोरी करना नहीं छोड़ूंगा। मैया जब मैं घर से चलूं, बुलावे ग्वालिन घर घर मोही, को कहे मेरे घर क्यों नहीं आए, कौन पढ़ायो तो ही, ताजो माखन खाए जा लाला, होनी होए सो होए।
हे मैया, सब गोपियां अपने आप ही तो मुझे बुलाती हैं, अपने आप नया नया माखन मिश्री खिलाती हैं और फिर आप ही शिकायत कर जाती हैं। हे मैया, मेरा कोई दोष नहीं है। आज ठाकुर जी ने बड़े प्रेम भाव से सब गोपियों को प्रसन्न किया है। यशोदा मैया श्री कृष्ण की माधुरी मुस्कान देखकर, श्री कृष्ण की मधुर मुस्कान देखकर, उनकी रूप माधुरी को देखकर यशोदा मैया भी आज प्रसन्न हुई हैं। मन से वो चोरी वाली बात निकल चुकी है, माखन चोरी की बात निकल चुकी है, क्योंकि ठाकुर जी का स्वरूप इतना सुंदर है कि जो कोई उनके स्वरूप को देखता है उसका मन ठाकुर जी के चरण कमलों में लग ही जाता है। उसका मन संसार के सब भोग विलास को, संसार की सब बातों को एक क्षण में भूल जाता है। इतनी कथा सुनाकर आज श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं, हे राजन, इस प्रकार मनमोहन श्री कृष्ण चंद्र जी अपनी नई नई लीलाओं द्वारा यशोदा मैया, नंद बाबा और सब ब्रजवासियों को आनंद देते रहते थे। ठाकुर जी की लीला को कोई समझ नहीं सकता है। जो प्रभु क्षीर सागर में शयन करते हैं, बड़े-बड़े ध्यानियों, बड़े-बड़े योगियों, बड़े-बड़े सिद्ध महात्माओं के ध्यान में भी जो प्रभु नहीं आते, वे ही प्रभु सब गोपियों के प्रेम के बंधन में बंधकर उनके दही माखन के चोर बन गए हैं। सब गोपियां प्रेम से उन्हें बुलाती हैं और ठाकुर जी सब गोपियों के घर में जाते हैं। जिन प्रभु के चरण कमलों का ब्रह्मा, शिव आदि सहज ही दर्शन नहीं कर पाते, उन्हीं को गोकुल की ग्वालिनें बाहां पकड़ पकड़ कर अपने आंगन में नाच नचाती हैं। सब प्रेम की बात है, जिसके मन में भगवान के लिए प्रेम होगा, भगवान भी उस भक्त से प्रेम करेंगे। भगवान प्रेम का बदला प्रेम से देते हैं, संसार प्रेम का बदला प्रेम से नहीं देता। इसलिए प्रेम करना हो तो केवल भगवान से करना चाहिए, संसार से व्यवहार किया जा सकता है, लेकिन प्यार तो केवल श्री राधा कृष्ण भगवान जी से करना चाहिए। वो प्रेम का बदला प्रेम से देते हैं, संसार प्रेम के बदले प्रेम नहीं करता। संसार में जिससे जितना अधिक प्यार होगा वही इंसान को ज़्यादा रुलाता है। आप अपने जीवन में देख सकते हैं, जिससे आप जितना अधिक प्यार करेंगे वही आपको अधिक रुलाएगा। इसलिए कहा जाता है कि संसार के मोह में ना फंसकर ठाकुर जी के चरणों में प्रेम करना चाहिए। संसार से व्यवहार करना अच्छी बात है, बिना व्यवहार के संसार में नहीं रहा जा सकता, लेकिन जहां प्यार की बात आए वहां प्यार तो केवल ठाकुर जी से करना चाहिए। आज यशोदा मैया ने ठाकुर जी को माखन चोरी के लिए रोका है, लेकिन ठाकुर जी ने अपनी भोली मधुर माधुरी मुस्कान से यशोदा मैया का मन कहीं और लगा दिया है।
ठाकुर जी जिसे चाहें अपना दीवाना बना दें, जिसे चाहें एक क्षण में रंक से राजा बना दें और जिसे चाहे एक क्षण में राजा से रंक बना दें, लेकिन ठाकुर जी की प्रत्येक लीला अपने भक्तों के कल्याण के लिए होती है। आज परीक्षित राजा ने श्री शुकदेव जी महाराज जी से पूछा है कि हे श्री शुकदेव जी महाराज, हे प्रभु, नंद और यशोदा ने ऐसा कौन सा तप किया था, ऐसी कौन सी तपस्या की थी जिसके कारण श्री परब्रह्म परमेश्वर उनके यहाँ पर पुत्र रूप में आए हैं और उन्होंने अपना बाल चरित्रों द्वारा उनको आनंद पहुंचाया है। ये बात सुनकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं, हे राजा परीक्षित, पूर्व जन्म में नंद जी द्रोण नामक वसु देवता थे और यशोदा जी उनकी धरा नामक पत्नी थी। उन दोनों ने बहुत दिनों तक परब्रह्म परमेश्वर की प्राप्ति हेतु तपस्या की थी। समय आने पर श्री हरि ने उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर कहा कि तुम इच्छित वर मांग लो। आदि पुरुष श्री नारायण जी के ऐसे वचन सुनकर उन्होंने कहा कि हे भगवान, आपके समान ही त्रिलोकी का स्वामी उत्तम पुत्र हमें प्राप्त हो। यह सुनकर श्री नारायण भगवान ने मुस्कुराकर प्रसन्न होकर कहा है कि हे तपस्वियों, तुम्हारी इच्छा अवश्य पूर्ण होगी, परंतु मेरे समान दूसरा अन्य कोई देवता या मनुष्य त्रिलोकी भर में नहीं है। अतः मैं स्वयं ही तुम्हारे घर आकर निवास करूंगा, अवतार लूंगा और अपनी अनेक मनमोहिनी रस भरी बाल लीलाओं से तुम्हें अपूर्व आनंद दूंगा। यद्यपि मेरा जन्म दूसरे परिवार में होगा, परंतु मेरे बाल्यकाल का भरपूर सुख आपको ही प्राप्त होगा। इस प्रकार वरदान देकर प्रभु अंतर्ध्यान हुए हैं। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज राजा परीक्षित से कहने लगे हैं, हे राजन, ब्रज में ये द्रोण वसु नाम के तपस्वी ही नंद जी हैं और उनकी तपस्विनी पत्नी धरा देवी श्री यशोदा जी के रूप में जन्म लेकर ब्रज मंडल में प्रकट हुई हैं और इन्हीं के यहाँ ठाकुर जी का श्री कृष्ण रूप में अवतार हुआ है। तो इस प्रकार श्रीमद् भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के आठवें अध्याय के अंतिम भाग की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। नौवें अध्याय में श्री कृष्ण के उखल बंधन की कथा को आप सुन पाएंगे। तो Mandir Shri bansi wale mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्रीमद् भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा सर्वदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद् भागवत महापुराण की, जय श्री शुकदेव जी महाराज की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।